नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बेटा थर्ड क्लास के इस हफ्ते की लास्ट वर्कशीट 20 फरवरी की 174 अभी हम इंग्लिश की सॉल्व करने जा रहे हैं। वीडियो सोल्यूशन पूरा देखिएगा तथा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले आपको कहा गया है गुड मॉर्निंग। उसके बाद कहा गया कि प्रीवियस वर्कशीट में आपने एक स्टोरी पढ़ी थी Meena and her brother. We also got to know that Meena loved, कि मीना अपने भाई से बहुत प्यार करती थी। Read the lines from the story and try to find the answers. तो लाइन क्या है, girl also climb the hill with them. एक लड़की ने उनके साथ जो है पहाड़ पर चढ़ाई की, उसका नाम क्या था, Meena. Meena was twelve years old, वो बारह साल की थी। She carried a small boy on her back, उसने छोटे बच्चे को अपनी कमर पर रख कर बढ़ी वो आगे। He was four years old, और ये छोटा भाई कितने साल का, फोर। His hairs were curly, जैसा नज़र आ रहा है ये फोर ईयर का है, ट्वेल्व ईयर की है। His eyes were black, face was as fresh as morning dew, सुबह की ड्यू या बूंद की ओसों की बूंदों की तरह वह जो है एकदम ताज़ा था। As the sunshine danced through the trees, Meena climbed the hill slowly and steadily. जैसे जैसे सूरज की रोशनी बढ़ती जा रही थी, आती जा रही थी, खिलती जा रहा था पहाड़ों पर, वैसे वैसे मीना धीरे धीरे ऊपर गई। मीना वाज हैप्पी, मीना और बॉय वाज ऑल्सो हैप्पी, उसका भाई भी बहुत खुश था। तो what was the name of girl who carried the boy on her back? तो इसका आंसर होगा Meena. The hair of the boy was curly, his eyes were black and his face was face was as fresh as morning dew. Morning dew. ठीक है। Why do you think Meena and the boy were happy? Because they climbed the hill. Because they climbed the hill. क्योंकि वो पहाड़ पर चढ़ पाए। ठीक है। अब स्टोरी जो है उसमें मीना ब्रदर जो था, मीना का भाई, वो वॉक नहीं कर पाता था। सिमिलरली हम बहुत सारे लोगों के पास आते हैं जो बोल या सुन नहीं पाते। These people make use of sign language. तो नीचे आपको कुछ साइन लैंग्वेजेस दिए गए हैं, आपको सही मैच करना है। जैसे विक्ट्री का मतलब तो होता है ये, विन का मतलब, लूज का मतलब और ओके का मतलब। आपसे तीन चीज़ें हम यहाँ पर उसने पूछ ली हैं। तो लूज का मतलब हो गया ये, विनिंग का मतलब हो गया ये, ओके का मतलब है ना बेटा। तो देखो ये दोबारा से मैच कर देते हैं हम आपके लिए कि this is lose, this is victory, this is win and this is okay. तो इसी के साथ बेटा ये वर्कशीट पूरी हो गई। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो हमें सपोर्ट करते रहे। Thank you so much for watching the video.